गरेलू उप्चार और सोकी जीवन चनल पर आपका हार्दिक स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सर्दी, खासी, जुकाम और एलर्जी इन सबी के लिए पांच गरेलू और बहुती ज़्यादा एफेक्टिव आर्वेदिक उप्चार दोस्तो सर्दी, खासी और जुकाम ये सब एकी परिवार के रोग है और इनकी ओसर्दी भी लगभग एकी जैसी है हम आपको बता रहे हैं आसान से नुसके इन्हें आप घर पर ही बना कर इस्तेमाल कर सकते हैं और एलोपैथी दवाओं के साइड अफेक्ट से भी बत सकते हैं आए देखते हैं दवा बनाने की विधी और इस्तेमाल करने का तरीका नमबर एक सर्दी खासी जुकाम एलर्जी आदी के लिए दवा आप घर पर बना सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए तुलसी का पोधा पचास गिराम जिसमें पत्ते तना और बीज तीन होने चाहिए अब इस पोधे को एक बर्थन में डाल कर 500 मिली ग्राम पानी डाल लें और इसमें 100 ग्राम अद्रक और 20 ग्राम काली मिर्च दोनों को कूट पीज कर डाल दें और अच्छे से उबा लें जब पानी 100 ग्राम रह जाए तो इसे च्छान कर किसी काच की बोटल में डाल कर रख लें धन्डा होने पर इसमें थोड़ा सा सहद मिला लें अब आप इसके दो दो चम्मच दिन में तीन बार लें नमबर दो बराबर मात्रा में अद्रक के रस के साथ तुलसी का रस मिला लीजिए और इसको हलका सा गरम करके सहद या गुड़ मिला के सुबह खाली पेट दो पहर और साम को एक एक चम्मच करके ले लीजिए नमबर तीन चुकाम के लिए दो चम्मच अजवाइन को तवे पर हलका सा भूने और फिर उसे एक रुमाल या कपड़े में बांध ले और पोटली बना ले और उस पोटली को नाक से सूंखें और सो जाएं यह उपाय आपको रात में सोने से पहले करना है नमबर चार खांसी के लिए रोज दिन में तीन बार हलके गरम पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक डाल कर गरारे करें इसी के साथ सुभे, दोपहर और फिर रात को सोने से पहले एक एक चम्मच सहद में थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च का पोटर डाल कर मिलाएं और उसे चाटें अगर खासी जादा आ रही हो तो दो साबुत काली मिर्च के दाने और थोड़ी सी मिसरी मुह में डाल कर चोसें इससे आपको काफी आरा मिलेगा नमबर पांच गले की खरास या गले में किसी भी परकार का इंफेक्शन हो गला बैट गया हो पानी पीने में भी तकलीफ हो रही हो लार निकलने में भी लार को निगलने में भी तकलीफ हो रही है आवाज भारी हो गई है इन सब समस्याओं के लिए एक गलास देशी गाय का दूद ले और उसमें एक चम्मच देशी गाय का घी और चोथाई चम्मच हल्दी इन सब को मिलाकर थोड़ा सा उबाले और इसको चाय के तरह साम को एक बार जरूर पीएं दोस्तो आज के लिए बस इतना ही यदि हमारी यह वीडियो और नुस्खे आपको अच्छे लगे हूँ तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हम जल्दी ही फिर लोटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ तब तक आप हंसते रहें मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें